नमस्कार किसान भाइयों, आज के वीडियो में आपका स्वागत है। आज हम white fly control करने के बारे में आपको बताने वाले हैं। तो white fly control करना ये आपको पता है कि बहुत आसान बात नहीं है। बहुत से दो तीन दवाइयाँ बारी बारी से डालने पर ही वाइट फ्लाई अच्छी तरीके से कंट्रोल में आ जाता है। तो इसीलिए आज एक और अच्छी दवाई मैं आपको बताने वाला है जो वाइट फ्लाई और थ्रिप्स को दोनों को अच्छी तरीके से कंट्रोल कर सकती है। तो उसका नाम है ulala. तो आज के इस वीडियो में हम ulala के content यानी टेक्निकल के बारे में आपको बताने वाले हैं और ulala और किन किन नाम से मार्केट में आता है यानी कि ब्रांड के बारे में भी हम आपको बताने वाले हैं। ulala की mode of action क्या है, ulala की residual activity कितने दिनों की है, ulala का rainfastness कितने घंटों का है, ulala किन किन फसलों में काम करता है, ulala किन किन कीटकों पर अच्छी तरीके से काम करता है, ulala का dose क्या है और इसके साथ होगी आज की खास बात। तो मैं हूं दिव्यराज और आप देख रहे हो AnnaNirmata। चलिए शुरुआत करते हैं आज के वीडियो की। तो दोस्तों ulala upl company का आता है जिसमें फ्लोनिकैमिड 50% डब्ल्यू जी फॉर्मुलेशन में आता है। डब्ल्यू जी का मतलब वेटेबल ग्रैनुलर होता है, ग्रैनुलर मतलब वो दानेदार होता है। तो अब जानते हैं ulala किस किस नाम से मार्केट में आता है। यह सिर्फ और सिर्फ मेरे हिसाब से अब तक तो ये स्वैल एग्रो का ही पनामा के नाम से मार्केट में आता है, जो अभी आप स्क्रीन पर देख रहे हो, जो सफ़ेद रंग की बॉटल है जिस पे ऊपर नीला ढक्कन भी आता है। तो अब चलते हैं ulala की mode of action की तरफ। ulala एक सिस्टेमिक insecticide है जो सबसे अलग और सबसे यूनिक mode of action रखने वाला insecticide है। सबसे यूनिक mode of action मतलब जिसकी mode of action किसी और insecticide में है ही नहीं है। तो इसकी mode of action ऐसी है कि यह insect के खाने वाले पार्ट यानी कि मुंह को अलग तरीके से डैमेज करता है। ये न्यूरोटॉक्सिन भी करते हैं लेकिन इसका तरीका कुछ अलग है, ऐसा कंपनी वालों का कहना है। तो इसकी mode of action उन्होंने यूनिक बताई है। तो ulala में ट्रांसलेमिनार एक्शन भी है, मतलब यह पत्तियों के ऊपर से नीचे की ओर जाने की क्षमता रखता है, जिससे वाइट फ्लाई कंट्रोल करने में हमें आसानी होती है, क्योंकि वाइट फ्लाई ज़्यादातर पत्तियों के नीचे ही चुप जाते हैं। और इसके साथ इसमें जाइलम एक्शन भी है। जाइलम एक्शन होने से जब हम ulala का अपने फसल पर स्प्रे करते हैं तब क्या होता है, यह अपने जाइलम एक्शन से ऊपर के आने वाली नई पत्तियों को भी अच्छी तरीके से कंट्रोल कर देता है। मतलब कंट्रोल करता है मतलब उस पर जो अटैक होता है कीटकों का उसको कंट्रोल कर देता है। ये आने वाली नई पत्तियों को अच्छी तरीके से प्रोटेक्ट करता है। तो इसको हम एक्रोपेटल एक्शन भी कह सकते हैं। तो अब जानते हैं ulala की residual activity के बारे में।
ulala तेरह दिनों तक अच्छी तरीके से काम करता है। कंपनी का क्लेम यह भी है कि यह पंद्रह से बीस दिनों तक काम करता है। अगर करता है तो बहुत अच्छी बात है, हमको तेरह दिनों तक भी काम कर दिया तो बहुत बड़ी बात होगी। तो अब जानते हैं ulala के rainfastness के बारे में। ulala की rainfastness दो घंटों की है, मतलब ulala स्प्रेइंग के बाद दो घंटे बारिश भी आ जाए तो तो भी कोई दिक्कत नहीं है, मतलब उसके रिजल्ट्स हमें सौ प्रतिशत आ जाएंगे। अगर बारिश दो घंटे के अंदर आ गई तो इसके रिजल्ट आने में हमें प्रॉब्लम आ सकता है। तो अब जानते हैं ulala किन किन फसलों पर काम करता है। ulala अंगूर, अनार, टमाटर, मिर्च, बैंगन, शिमला मिर्च जैसे सभी, सोयाबीन हो गया अपना, कुछ भी फसल हो गई जिनमें वाइट फ्लाई और थ्रिप्स का ज़्यादातर हेवी अटैक होता है धान जैसी फसलों में, उन फसलों में ulala अच्छी तरीके से काम करता है। इसका इन शॉर्ट अगर कहूँ तो यह सब फसलों पे अच्छी तरीके से काम करता है। लेकिन यहाँ पे एक बात नोटिस करनी चाहिए कि यह फ्लावरिंग में काम नहीं करता है। कंपनी का मानना यह है कि यह बेनिफिशियल जो insect होते हैं उनको बचाता है, लेकिन इन बेनिफिशियल insect में मधुमक्खियों का नाम नहीं है। मतलब क्या होता है, जिन जिन फसलों में परागीभवन के लिए मधुमक्खियों की ज़रूरत होती है वहाँ पे आप ulala नहीं डाल सकते हैं। तो अब जानते हैं यह किन किन कीटों पर काम करता है। तो ulala अपिड्स पे काम करता है, जिसकी इमेज आप अभी स्क्रीन पर देख रहे हो। जो पीले रंग के छोटे छोटे आकार के कीटक होते हैं। ulala जसिड्स पे भी काम करता है। जसिड्स पर यानी कि जो लंबी टांगों वाले होते हैं, जो जब दूर तक लंबी छलांग भी लगा सकते हैं और उड़ भी सकते हैं। जसिड्स कंट्रोल कर पाना भी एक बहुत मुश्किल बात होती है। ulala थ्रिप्स पे भी काम करता है। थ्रिप्स आपको पता ही है, जो कोमल पत्तियों पे आते हैं, जो नई पत्तियों को आ, लाने में फसल को परेशानी करते हैं, तो थ्रिप्स को भी यह अच्छे तरीके से कंट्रोल कर देता है। वाइट फ्लाई, वाइट फ्लाई जिसके लिए हमने ये वीडियो बनाया है, ये वाइट फ्लाई पे भी अच्छे से कंट्रोल कर पाता है। इसका मतलब ये नहीं कि इसका स्प्रे डालेंगे तो वाइट फ्लाई गायब हो जाएगी, तो आपको एक दो और अच्छे प्रोडक्ट डाल बारी बारी से डालेंगे तो वाइट फ्लाई अच्छे से कंट्रोल हो जाएगी। तो वाइट फ्लाई आपको पता ही है पत्तियों के नीचे रहती है, जो चिपचिपा पदार्थ पत्तियों के ऊपर छोड़ देती है, ज़्यादा उड़ती नहीं है, हाथ लगाओ तभी वो उड़ती है। मतलब फसल को जब हम हिलाते हैं तभी वो उड़ती है, यानी कि ज़्यादातर हमें वाइट फ्लाई उड़ते हुए दिखती नहीं है, वो एक ही जगह पे अपना जीवन क्रम बिता देती है। तो ulala बी पी एच यानी brown plant hopper, G L H यानी ग्रीन लीफ हॉपर और डब्ल्यू बी पी एच मतलब वाइट बैक प्लांट हॉपर, यानी कि लगभग सभी हॉपर पे यह काम करता है, जिसकी इमेज आप अभी स्क्रीन पर देख सकते हो। पहली इमेज है ब्राउन प्लांट हॉपर की, दूसरी इमेज है ग्रीन लीफ हॉपर की और अब तीसरी इमेज है वाइट बैक प्लांट हॉपर की। तो अब चलते हैं कीमत और dose की तरफ, लेकिन उससे पहले आपको हमारे वीडियो अच्छे लगते हैं तो आप हमारे वीडियो को लाइक करना भूल जाते हो, तो पहले भूलने से पहले पहले लाइक कर लो। और ज़्यादा से ज़्यादा ये आप हमारे वीडियो आप अपने मित्रों में, दोस्तों में, आपके किसान परिवारों में शेयर करोगे तो उससे मेरे को खुशी होगी। तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे तो बहुत मज़ा आएगा नए नए वीडियो बनाने में। और जो किसान भाई हमारे चैनल पे नए हैं वो पहले सब्सक्राइब कर लो भाई। सभी फसलों पर कोई भी दिक्कत हो टेक्नोलॉजी के बारे में, टेक्निक के बारे में, तो उसके संबंध में जो भी जानकारी है वो हम आपको देने का सौ प्रतिशत प्रयास तो करेंगे। तो इसके लिए आपको पहले सब्सक्राइब करना पड़ेगा, तो पहले सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। तो अब जानते हैं ulala की कीमत और dose के बारे में। तो ulala की के ulala का dose 200 लीटर पानी के लिए 60 ग्राम है, मतलब यह 200 लीटर पानी में आप 60 ग्राम डालकर भी आप इसका छिड़काव कर सकते हो। 20 लीटर पानी के लिए आप 6 ग्राम ulala का इस्तेमाल कर ulala का छिड़काव कर सकते हो। और 15 लीटर पानी के लिए 5 ग्राम ulala का आप इस्तेमाल छिड़काव के लिए कर सकते हो। ulala 60 ग्राम की कीमत पाँच सौ रुपये। कीमतें कम ज़्यादा होती रहती है, आप कीमतों पे कीमतों के ऊपर ज़्यादा ध्यान न दें, कीमतों के ऊपर ज़्यादा comment भी ना करें, क्योंकि कीमतें फिक्स नहीं है, किस राज्य में ज़्यादा होती है, किसी राज्य में कम होती है, तो इसके ऊपर ज़्यादा ध्यान न दें। सिर्फ ज़्यादा से ज़्यादा इसके टेक्निकल mode of action के ऊपर ज़्यादा से ज़्यादा ध्यान दें, तो आपको उससे ज़्यादा आसानी होगी कीटक कंट्रोल करने में। कीमतें तो कम ज़्यादा होती ही रहती है। तो यह वीडियो आप शेयर करना नहीं भूलेंगे, ऐसी मैं आशा करके रजामंदी लेता हूँ। जय जवान जय किसान।